आप देख रहे हैं आजाद सिपाही का डिजिटल चैनल कि शिबु सोरेन फरिवार ने राज्य भर में अनुमानित 100 करोड की संपत्ती कोडियों के भाव खरी दी है हेमन्द सोरेन ने एक दिन में 16 प्लोट की रजिस्ट्री कराई है 30 मार्च 2007 को हेमन्द सोरेन ने एक ही दिन में 16 रजिस्ट्री के जरिये 5.28 एकड़ जमीन खरी दी है इतना ही नहीं हेमन्द ने जमीन का वास्तवी कीमत भी आईकर विभाग से छिपाई साथ ही उन्होंने 2014 के विधान सभा चुनाओ के समय चुनाओ आयो को जो हल नामा दिया था उसमें भी संपत्ति की सही जानकारी नहीं दी थी शनिवार को भाशपा के प्रदेश उपाध्यक्ष समीर पुराओं और प्रफेसर आदित्य साहु ने संयुक्त प्रेस कॉन्फरेंस कर या धमा का किया है जमीन से संबंधित डॉक्यमेंट भी पेश की है उनके साथ भाशपा के प्रदेश प्रवक्ता, राजेश शुक्ला, प्रतुल शाहदेव और मीडिया प्रभारी शिव पुजन पाठक उपस्तित थे भाशपा ने डॉक्यमेंट के साथ या खुलासा किया है कि हेमन सोरेन और उनके परिवार ने अपनी सभी संपत्तियों को अंडर वैल्यू करके दिखाया है एक अनुमान के मुताबिक सोरेन परिवार की कुल संपत्ति सौ करोड से जादा की है लेकिन यह प्रारमभिक अनुमान है वास्तविक संपत्ति इससे कई गुणा जादा हो सकती है कहा कि भाशपा अभी और खुलासा करेगी भाशपा नेतावन ने कहा कि हेमन सोरेन ने 2014 के चुनाव में चुनाव आयो को जो हलफनामा दिया था उसमें उन्होंने प्रापटी की कीमत एक करोड दस लाग रुपे बताई थी वहीं पत्नी की प्रापटी की कीमत हेमन ने एक करोड पचास लाग रुपे बताई थी मुख्य पेशा खेती को बताया था जबकि पत्नी की आई के स्रोत के बारे में कोई जानकारे नहीं दी थी इस हलफ नामे में हेमन सोरेन ने पत्नी कलपना मुर्मु के नाम राजु उराओं से 2009 में खरीदी गई हर्मु की जमीन का बेवरा नहीं दिया था भाजपा ने कहा है कि चुनाव आयोग के सामने दाखिल किये गए हलफ नामे में अपना या पत्नी की संपत्ती को छिपाना बेहत कमभीर मामला है भाजपा ने चुनाव आयोग से मंग की है कि इस मामले पर संग्यान लेकर उचित करवाई करते हुए हेमन सोरेन की विधाई की रध की जाए हेमन सोरेन ने बयान दिया है कि समय पर मजबूती से जवाब देंगे हेमन सोरेन ने कहा है कि भाजपा जैसे दल के लोगों की तरहनंगा नर्श करना भी नहीं जानते समय आने पर मजबूती से माकूल जवाब देंगे हेमन सुरे ने कहा कि 100 सोनार की चोट पर एक लोहर की चोट होगी जो साहुकार उन पर आरूप लगा रहे हैं पहले वे अपनी गिरवा में जाकी जिन लोग ने सालों तक राजजी ही नहीं देश के आदिवासी तरीतों का सोचन किया है उन्हें इस तरह का सवाल करने का हक नहीं है CNT, SPT, Act उलंगन और चुनाव आयोग को गलत सूचना देने की है मीडिया के सवाल पर हेमन सुरे ने कहा कि सरकार भाशपा की है वे चुनाव आयोग जाएं या जो भी चाहें करें भाशपा को अब खुद पर भरोसा नहीं रह गया है इसी का नतीजा है कि वह अब चरित्र हनन पर उतर गई है खबरों से जुड़े रहने के लिए आप इस चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें और शेर करें धन्यवाद